ECONOMICS VIRTUAL CLASSES में आप सभी का स्वागत है। अर्थशास्त्र में सांख्यिकी अध्याय पाँच से केंद्र प्रवृत्ति के माप के अंतर्गत आज हम मध्यका और उसकी गणना प्रक्रिया का विस्तार से अध्ययन करेंगे। मध्यका किसे कहते हैं? परिभाषा के अनुसार मध्यका आरोही या अवरोही क्रम में समंक माला के विभिन्न पदों के मध्य का मूल्य होती है। एक और समंक माला को दो भागों में इस प्रकार बांटती है कि उसके एक ओर के सब पद उससे कम मूल्य के तथा दूसरी ओर के सब पद उससे अधिक मूल्य के होते हैं। इसको हम उदाहरण की सहायता से समझ सकते हैं। जैसे निम्न संख्याओं से हमें मध्यिका की गणना करनी है तो इसके लिए हम सबसे पहले पदों को आरोही क्रम में रखेंगे। आरोही क्रम में छोटी से बड़ी संख्या में हम पदों को रखेंगे। जैसे मैंने पहले तीन रखा, फिर चार, फिर छह छह, सात, इस प्रकार ये सारी संख्या आपको बढ़ते क्रम में दिखाई दे रही है। उसके बाद हम मध्यिका का सूत्र का इस्तेमाल करेंगे, m बराबर size of n plus one बटे दो। तो m का मतलब होता है मध्यिका का मूल्य और n का मतलब होता है पदों की संख्या। अब हम सूत्र के अनुसार संख्याओं को इसमें रखेंगे तो n हमारा है नौ, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक हमारे जितने पद हैं उनकी संख्या है नौ प्लस एक बटे दो। तो इसको जैसे हम प्लस करेंगे नौ और एक दस, दस को दो से भाग करेंगे तो हमारा पांच आएगा। तो इसको हम लिखेंगे m size of fifth, तो भाग करके हमें पांच मिला। तो फिफ्थ साइज में हमारा जो आइटम है मध्यिका है वो सात कहलाएगी। तो यहाँ पे हमारा उत्तर आया सात, मध्यिका हमारी सात हुई। कैसे हुई ये यहाँ पे देखते हैं। तो जो हमारे पदों की संख्या जब हमने यहाँ से भाग करा तो पांचवी संख्या एक दो तीन चार पांच, तो हमारी जो पांचवी संख्या है वो क्या कहलाई, सात। तो यही मध्यिका होगी। यहाँ से सात से इधर वाली जितनी भी संख्या है ये कम मूल्य वाली होंगी और यहाँ से यहाँ तक जितनी संख्या होंगी ये अधिक मूल्य वाली होंगी। तो इसी को मध्यिका कहते हैं। मध्यिका के गुण और दोष। मध्यिका के गुण या बहुत सरल और बड़ी सुगमता से इसको हम समझा सकते हैं या समझ सकते हैं। इसके निर्धारण निश्चित और शुद्ध होता है। पदों की कुल संख्या मात्र से ही हम मध्यिका ज्ञात कर सकते हैं। इसके कुछ दोष भी हैं। मध्यिका के पदों की संख्या से गुणा करने पर पदों का कुल योग हमें मालूम नहीं होता। यदि पदों के विस्तार में असाधारण भिन्नता हो, होगी तो जो हमारे निष्कर्ष हैं वो भ्रमिक होंगे। इसे ज्ञात करने के लिए समस्त समंकों का प्रयोग नहीं होता है। तो ये थे मध्यका के गुण और दोष। मध्यका का उपयोग। कहाँ कहाँ मध्यका का उपयोग होता है? क्योंकि ये बहुत सरल विधि है और इससे समझना बहुत आसान है। इसके द्वारा गुणात्मक तथ्य जैसे स्वास्थ्य, बुद्धिमत्ता आदि का अध्ययन किया जा सकता है। इसी कारण सामाजिक समस्याओं के विश्लेषण में यह बहुत अधिक उपयोगी है। मध्यिका की गणना के प्रकार, मध्यिका की गणना तीन प्रकार से की जा सकती है, जैसे व्यक्तिगत श्रेणी के माध्यम से, खंडित श्रेणी के माध्यम से और अवांछित श्रेणी के माध्यम से। व्यक्तिगत श्रेणी, खंडित श्रेणी और अवांछित श्रेणी में मध्यिका निकालने के लिए हम विभिन्न प्रकार के सूत्रों का इस्तेमाल करते हैं। इसमें व्यक्तिगत श्रेणी में आप देख रहे हैं m बराबर size of n plus one बटे दो से हम इसको निकालेंगे तो इसमें m मध्य का मूल्य होगा और n पदों की संख्या कहलाएगा। खंडित श्रेणी में अगर हमें मध्य का निकालना तो हमें सबसे पहले सी एफ क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी संचय आवृत्ति का निकालना होगा। उसके बाद हम यही वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, m बराबर size of n plus one बटे दो। उसके बाद अवांछित श्रेणी में अगर हमें मध्यिका निकालनी है तो सबसे पहले m हमें निकालना होगा साइज ऑफ n बटे दो। उसके बाद हम ये वाला सूत्र का इस्तेमाल करेंगे, m बराबर L one plus I upon F bracket में m minus सी। तो एल वन हमारी मध्यिका वर्ग की निचली सीमा होती है, आई वर्ग विस्तार होता है, एफ आवृत्ति कहलाता है, एम मध्यिका संख्या कहलाती है और सी संचय आवृत्ति कहलाती है, जिसको हम आगे समझेंगे कि इसे हमें कैसे प्रयोग करना है। तो सबसे पहले हम व्यक्तिगत श्रेणी में मध्य का मूल्य ज्ञात करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले एक टेबल बना लेंगे। टेबल में हम एक तरफ क्रम संख्या लिखेंगे तो हमारे पास जो पद है टोटल वो है ग्यारह। यहाँ से लेकर यहाँ तक जितने भी हमारे पद हैं इनकी संख्या कितनी है, ग्यारह है। अब पदों का आकार को हम आरोही क्रम के अनुसार लिखेंगे, छोटे से बड़े में लिखेंगे। सबसे छोटी संख्या हमारी एक है तो हम यहाँ पहले एक लिखेंगे, फिर तीन, फिर तीन, फिर चार, इस प्रकार हम सबसे बड़ी संख्या नीचे लिखेंगे। अब हम मध्य का निकालने के लिए सूत्र का इस्तेमाल करेंगे, m बराबर size of n plus one बटे दो। तो यहाँ पे पदों की संख्या हमारी थी ग्यारह, तो ग्यारह प्लस एक बटे दो, तो ये आई हमारी बारह दशम बारह बटे दो। दो से हम इसको भाग करेंगे तो कितना आएगा हमारा, छह आएगा। तो छह को छह में हम यहाँ पे देखेंगे कि m बराबर size of six item is equal to five, तो यहाँ पे हमारी मध्यका पांच आई है। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं, यहाँ पे सिक्स हमारा जो साइज निकला था, ये वाला साइज हमारा सिक्स आया था, तो इसके आगे आप देख रहे हैं पदों का आकार पांच है, तो ये हमारा मध्यका कहलाएगा। इससे ऊपर की सारी संख्या हमारी आ, कम मूल्य की होंगी और इससे नीचे की हमारी जितनी भी संख्या है वो अधिक अधिक मूल्य की होंगी। तो इसको बोलते हैं व्यक्तिगत श्रेणी। एक और उदाहरण लेते हैं। निम्न संख्याओं में मध्य का मूल्य यहाँ पे हम ज्ञात करेंगे। पहले वाले में और इसमें यह अंतर है कि यदि पदों की संख्या सम होगी या इवन होगी, जैसे यहाँ पे इवन है, तो हमें दूसरा इसमें सूत्र का इस्तेमाल करना होगा। अब उसको हम कैसे करेंगे वो यहाँ पे देखते हैं। तो सबसे पहले हम m बराबर size of n plus one बटे दो का इस्तेमाल करेंगे मध्यका निकालने के लिए। फिर हमने n लिया जो 10 है प्लस एक बटे दो, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो संख्या है वो आ, सम संख्या कहला रही है। हमने जब इसको प्लस किया 10 से 1 तो ये 11 हो गई। अब 2 से हम इसको जब भाग करेंगे तो ये हमारी 5.5 आएगी। तो 5.5 आने से के सामने क्या होगा कि हमें ये वाला सूत्र का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि 5.5 जो हमारी संख्या आई वो इनमें कहीं भी मैच नहीं कर रही है, इसमें अलग है। तो हमें दोनों संख्या लेनी पड़ेगी। पांचवी संख्या में जो पदों का आकार है 9 है और छठी में 10 है, और इसको हम फिर 2 से भाग करेंगे। तो आपने देखा कि पांचवा आइटम और छठे आइटम दोनों को हमने यहाँ पे जोड़ा, 9 पांचवा आइटम प्लस 10 हमारा छठा आइटम है। तो इसको जोड़कर हम 2 से इसको भाग करेंगे तो 19 बटे दो होगा, 2 से इसको भाग किया तो 9.5 आएगा। व्यक्तिगत श्रेणी का हम एक और उदाहरण लेते हैं। जब संख्याएं पदों की संख्याएं जब सम होती हैं या इवन होती हैं तो उसे हम कैसे हल करेंगे वो यहाँ पे हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम टेबल का निर्माण करेंगे जिसमें हमारी क्रम संख्या 10 है और आप देख रहे हैं कि ये सम संख्या है।
और पदों का आकार को हम आरोही क्रम में बदलेंगे, छोटे से बड़ा तो पाँच सात सात आठ हमने देखा ये आरोही क्रम में हमने इसे कर दिया है। तो आरंभ में सबसे छोटी संख्या और लास्ट तक ये सबसे बड़ी संख्या है। अब मध्यका निकालने के लिए वही सूत्र है, M size of N plus one बटे दो। तो size of ten plus one, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो पदों की संख्या वो दस है और एक हमने प्लस कर दिया इसके साथ, तो ग्यारह बटे दो हो गई। दो से जब हम ग्यारह को यहाँ पे भाग करेंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी वो पाँच दशमलव पाँच आएगी। तो ये हमारी संख्या आई पाँच दशमलव पाँच। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि साइज ऑफ 5.5 आइटम क्रम संख्या में आपको यह 5.5 आइटम नहीं दिखाई दे रहा है। तो हम इसके लिए ये वाला सूत्र इस्तेमाल करेंगे, size of fifth item plus size of sixth item बटे दो। ये वाला हम आइटम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। तो आप देख रहे हैं कि फाइव और सिक्स हमें यहाँ पे क्रम संख्या लेंगे और इनका जो पांच क्रम है उसका जो पदों का आकार है वो नौ है और छठे का दस। तो इनको एक साथ हम जोड़ेंगे। तो हमने यहाँ पे देखा कि नौ प्लस दस बटे दो हमने इसको जोड़ा है, तो यहाँ पे दस प्लस नौ उन्नीस हो गया और दो से हम उन्नीस को जब भाग करेंगे तो हमारे पास जो संख्या आएगी वो आएगी नौ दशमलव पाँच। तो यहाँ पे जो हमारी मध्यका है जो हम तो नाइन पॉइंट फाइव यहाँ पर हमारा मध्यका आएगी। तो इस तरह से हम मध्यका निकाल सकते हैं जब पदों की संख्या सम हो, इवन हो। अब आता है खंडित श्रेणी। खंडित श्रेणी में मध्यका निकालने के लिए आ, हम आ, कैसे इसका इस्तेमाल करते हैं वो देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि छात्रों के रोल नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं 4.5, 5.0, 4.5 और आवृत्ति यहाँ पे दी हुई जिसको हम फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, ये यहाँ पे दे रखी है। तो सबसे पहले हम इसका एक टेबल बनाएंगे। इसमें जो हमारे रोल नंबर हैं वो हम इस तरफ लिखेंगे 4.5 से लेकर 11.0। फ्रीक्वेंसी जो आवृत्ति है एक दो तीन चार हम यह पूरी की पूरी यहाँ लिखेंगे, फिर हम इसका टोटल करेंगे तो चार सौ सत्तावन हमारा फ्रीक्वेंसी जो आवृत्ति उसका टोटल आया। अब हम खंडित श्रेणी में मध्यका निकालने के लिए हमें सीएफ की आवश्यकता होती है जिसको संचय आवृत्ति बोलते हैं, तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी भी बोला जाता है। तो इसको हम ऐड करते चले जाएंगे, जैसे एक को हम एक ही रखेंगे, एक को हम अगर दो के साथ ऐड करेंगे तो हमारा तीन आएगा, तीन को चार के साथ ऐड करेंगे तो सात आएगा, सात को पांच के साथ ऐड करेंगे तो बारह आएगा। इस प्रकार हम सभी को एक एक करके इनके साथ ऐड करते चले जाएंगे पिछले वाले मूल्य के साथ। तो हमारा आप देख रहे हो कि ये दोनों संख्या बराबर आई, तो अंतिम जो मूल्य है वो चार सौ सत्तावन आया।
अब हम इसका वही सूत्र इस्तेमाल करते हैं। तो m size of n plus one बटे दो तो यहाँ पर आप देख रहे हैं तो m का जो साइज़ है, n जो पदों की संख्या है सी एफ़ ये यहाँ पर हमारी पदों की संख्या चार सौ सत्तावन आई है और इसको हम प्लस वन कर देंगे तो बटे दो करेंगे। अब जैसे आप ये करोगे तो ये चार सौ अट्ठावन आ जाएगा तो दो से चार सौ अट्ठावन को हम भाग करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो साइज़ आएगा वो 299 आइटम पे आएगा, क्योंकि 299 आइटम संचय आवर्ती में कहीं दिखाई नहीं दे रहा है और ये संख्या संचय आवर्ती में 294 के अंतर्गत आएगी, इस वाली संख्या के अंतर्गत ये आएगी। तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं कि m 8.5 आया, ये वाली संख्या आएगी, क्योंकि 299 संख्या इससे बड़ी है और इससे छोटी है, तो इसके अंतर्गत ये वाली संख्या आएगी। तो जब ये वाली संख्या के अंतर्गत आएगी तो हमारा जो मध्य का मूल्य है वो 8.5 यहाँ पर आएगा। तो यहाँ पे आपने देखा कि मध्य का मूल्य 8.5 आया है, तो ये खंडित श्रेणी के अंतर्गत इस प्रकार हम मध्यका को निकाल सकते हैं। अवंचन श्रेणी में मध्यका कैसे ज्ञात करते हैं इसको अब हम यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं कि अवंचन श्रेणी में जो प्राप्तांक होते हैं वो इस प्रकार के होते हैं, जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास। और जो छात्रों की संख्या है वो यहाँ पे दी हुई है चौदह, पच्चीस, चौंतीस, बारह और पंद्रह। तो अब इनके आधार पर हम एक तालिका बनाते हैं जिसमें हमने प्राप्तांक यहाँ पे लिखे हैं जीरो से दस, दस से बीस, और छात्रों की संख्या को हम आवर्ती फ्रीक्वेंसी मानेंगे चौदह, पच्चीस, चौंतीस, बारह और पंद्रह। तो इनका जो हमारा टोटल है पदों का वो आ गया पदों की संख्या सौ। अब हम सी एफ निकालेंगे। सी एफ होता है क्यूमुलेटिव की क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, संचय आवर्ती। इसमें पदों को एक साथ एक के बाद एक जोड़ा जाता है, जैसे चौदह का चौदह, चौदह से पच्चीस को जोड़ेंगे तो थर्टी नाइन आएगा, थर्टी नाइन को चौदह चौंतीस से जोड़ेंगे तो तिहत्तर, तिहत्तर को बारह से जोड़ेंगे पिचासी, पिचासी को पंद्रह से जोड़ेंगे तो सौ आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि सौ यहाँ पे भी आया और यहाँ पे, तो ये बराबर हो गया। अब हम इसकी गणना करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारे पास जो सूत्र है इसमें m जो साइज है वो n बटे दो होगा, और आपको पता है n हमारा यहाँ पे सौ संख्या दे रखी है, सौ को हम दो से भाग करेंगे तो हमारे पास फिफ्थ फिफ्टियथ आइटम आएगा।
तो ये लाइन आप देख रहे हो, क्योंकि जो हमारी 50 संख्या है वो सीएफ के अंतर्गत आएगी तिहत्तर, क्योंकि 39 से 50 बड़ा है और तिहत्तर से छोटा है तो हम सीएफ तिहत्तर के अंतर्गत इसको लेंगे। जब हम तिहत्तर के अंतर्गत इसको लेंगे, एक हम यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर देंगे तो हमारा जो मध्यका है वो 20 और 30 वर्ग में आएगी। तो मध्यका हमारी 20 और 30 वर्ग में आएगी। ये पूरी की पूरी लाइन हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दी है। अब हम अगला सूत्र यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। तो अवंचित श्रेणी में मध्यका निकालने के लिए हम ये वाला सूत्र इस्तेमाल करते हैं। M बराबर L one plus आई बटे एफ एम माइनस सी। इसमें m का मतलब होता है मध्यका और I का मतलब है 20, जिसको हम लोअर लिमिट बोलते हैं। ये हमारी लोअर लिमिट है L1 और ये L2 ये अपर लिमिट है। तो लोअर लिमिट लेंगे हम 20। M हमने यहाँ पे निकाला था तो M हमारा 50 आया, यहाँ पे इसकी वैल्यू 50 आई है। और जो हमारा C लेंगे हम, C हम यहाँ पे 13 लाएंगे, 39 लेंगे, जो एक संख्या हमारी ऊपर होगी, ऊपर वाली संख्या को हम लेते हैं इसमें, जो हमारा मध्य का आया था उससे ऊपर वाली संख्या हम इसमें लेंगे, 39 आई। और आई, आई हमारा वर्ग विस्तार है, जो L1 minus L two इन दोनों का अंतर हमारा 10 है। तो आपने देख रहे हैं 20 और 30 से 30 इससे इसको घटाएंगे तो 10 आएगा। तो ये हमने पूरी टर्म्स यहाँ पे देख ली कि कौन सी संख्या किस किस टर्म में आएगी। अब आगे हम देखते हैं कि L1 हमारा 20 आया था तो हमने यहाँ 20 लिख दिया, प्लस आई जो हमारा वर्ग अंतराल है वो हमारा 10 है, हमने 10 लिख दिया। फ्रीक्वेंसी हमारी 34 है, आप यहाँ देख रहे हो F हमारी ये 34 है फ्रीक्वेंसी, तो हम यहाँ पे 34 लिखेंगे। ब्रैकेट में M हमारी 50 वैल्यू आई थी, ये हमारा 50 वैल्यू आया था इसलिए हमने 50 लिख दिया, माइनस थर्टी नाइन, C हमारा 39 है जो हमने यहाँ से लिया है। अब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो m बराबर 20 plus ten upon thirty four into eleven, पचास में से 39 को माइनस करेंगे तो हमारी संख्या 11 आएगी। उसके बाद हम क्या करेंगे, 10 को 11 से इंटू करेंगे तो 110 बटे चौंतीस होगा। अब 34 से हम 110 को भाग करेंगे तो आप देख रहे हैं कि हमारे पास जो संख्या आई वो आई तीन दशमलव तेईस और 20 हमारे पास पहले से ही था तो 20 प्लस तीन दशमलव तेईस आया। अब हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो हमारे पास जो मध्यका निकलेगी वो आएगा तेईस दशमलव दो। तो हमारा जो अवंचित श्रेणी में मध्यका जो हमने निकाली है इस एग्जाम्पल के थ्रू, तो उसका जो उत्तर आया वो तेईस दशमलव तेईस दशमलव दो आया है। अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आपको ECONOMICS VIRTUAL CLASSES YouTube channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं।